कि राष्ट्रीय लोकदल एक बहुत ही पुरानी पार्टी है और इस पार्टी के जो संस्थापक चौधरी चरण सिंह जी, वो भारत के प्रधानमंत्री पद को और उत्तर प्रदेश यानी भारत के सबसे बड़े प्रांत के मुख्यमंत्री के पद को सुशोभित कर चुके हैं और उनके सुपुत्र स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह जी भी भारत की राजनीति का एक मतलब ये कह सकते हैं कि उन्होंने भी अपनी पोजीशन उनकी भी शिखर पर रही है और वो करीब 18 साल भारत की केंद्रीय जो सरकार है उसके अंदर कैबिनेट मंत्री के रूप में उन्होंने भी अपने आप को जो है ना देश की सेवा में समर्पित रखा है। अब उनके सुपुत्र हैं जो अभी चौधरी जयंत सिंह जी हैं, बहुत क्वालिफाइड हैं, पढ़े लिखे हैं, टेक्सास में पैदा हुए हैं, विदेश में उनकी शिक्षा हुई है। आज वो अपने दादा और अपने पिताजी की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए आज वो दिन रात काम कर रहे हैं और उन्होंने का जो विज़न है वो बहुत बड़ा विज़न है और उन्होंने अब हमारे समाज के आज तीन पद साथियों को आज अपने संगठन में उन्होंने मतलब उनका इंडक्शन किया है। सबसे पहले मैंने 14 अक्टूबर 2021 को भारत सरकार की नौकरी से इस्तीफा दिया था। उसके बाद 23 अक्टूबर 2021 को आगरा की ऐतिहासिक भूमि पर मैंने राष्ट्रीय लोकदल ज्वाइन किया था। दिसंबर 2021 में मुझे पार्टी का राष्ट्रीय सचिव बनाया गया था और आज मेरी सेवाओं को ध्यान में रख करके मुझे पार्टी का राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है। और आज दो इंडक्शन और हुए हैं, mayawati जी के जो सगी बहन के बेटे हैं यानी कि उनके भतीजे हैं प्रबुद्ध कुमार जी, उनको पार्टी का राष्ट्रीय सचिव और उत्तर प्रदेश शासन में लंबे समय तक आईपीएस के अधिकारी के रूप में काम कर रहे आईजी से सेवानिवृत्त हुए ओपी सागर साहब को हमारा जो पार्टी का एससी एसटी प्रकोष्ठ है उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। तो आज ये तीन इंडक्शन पार्टी में हुए हैं और ये इस बात को इंगित करता है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो सोच है, जो उनका विजन है, वो समाज के हर व्यक्ति को साथ लेके चलने की उनकी सोच है। और पिछले दिनों मैंने जैसा बताया कि मैं जो प्रभावित हुआ और मैंने जो राष्ट्रीय लोकदल ज्वाइन किया उसका एक कारण था कि मैंने अपने घर में टीवी पर बैठे हुए हाथरस में जो हमारी बेटी के साथ बलात्कार करके उसकी हत्या कर दी गई और उस लड़की को न्याय दिलाने के लिए जब चौधरी जयंत सिंह जी को मैंने हाथरस की धरती पर पिटते हुए देखा, पुलिस के लट खाते हुए देखा, तो मैंने कहा यार ये आदमी तो सामान्य जाति से आता है, ओबीसी समाज से आता है, उसके बाद भी ये हमारे समाज के लिए इतनी लड़ाई लड़ रहा है। तो मुझे लगता है कि समाजवाद की सोच चौधरी जयंत सिंह जी के मन में है और उसे प्रभावित होकर के मैंने इस पार्टी को ज्वाइन किया था। और आज मुझे इस बात की खुशी है कि हमारे अनुसूचित जाति समाज के तीन साथियों को पार्टी की मूलधारा में राष्ट्रीय स्तर पर जिम्मेदारी दी गई है और हमें पूरा विश्वास है कि समय-समय पर हम राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ चर्चा करेंगे, उनको अपने समाज की समस्याओं से अवगत कराएँगे। पिछले दिनों जैसा मैंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष का स्वयं का फोन आया, उनकी पीड़ा और दर्द मैंने देखा कि राजेंद्र पाल गौतम के विषय में उन्होंने मुझसे खुद कहा कि जो आम आदमी पार्टी राजेंद्र पाल गौतम को सपोर्ट नहीं कर रही है और उनका जो इस्तीफा मांगा जा रहा है वो बिल्कुल गलत है। बाईस प्रतिज्ञाओं का जो मामला है ये किसी व्यक्ति की आस्था से जुड़ा हुआ प्रश्न है और भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, इसमें हर आदमी को धर्म के हिसाब से अपनी बात कहने का अधिकार है। लेकिन जिस तरीके से इस देश का माहौल बना और जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल ने एक अनुसूचित जाति समाज के मंत्री का इस्तीफा मांगा है, निश्चित रूप से ये पीड़ादायक स्थिति है। और आप राजेंद्र पाल गौतम से बात करिए, अगर वो चाहते हैं तो उनके लिए हमारी पार्टी में दरवाजे खुले हुए हैं। तो मैंने उनकी बात के बाद में उन्होंने कहा कि उन्हें हर प्रकार का आप सपोर्ट दीजिएगा, उनके पास जाइए, मिलिए, बात करिए, उन्हें सपोर्ट दीजिएगा सारा। और हमने उनको जो भी आपने देखा कि जब उस दिन वो भावुक हो रहे थे तब भी हम उनके साथ थे, उससे पहले दिन भी हम उनके साथ थे, जब रैली हो रही थी तब भी आपने देखा कि हम उनके साथ थे। तो ये सारी चीज़ें जो है इस बात को इंगित करती हैं कि चौधरी जयंत सिंह जी का जो विजन है, जो हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो समाज के अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, माइनॉरिटी और समाज के हर, देश के हर वर्ग के व्यक्ति को साथ लेकर के पार्टी को मजबूत करके देश के अंदर आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में एक सशक्त सरकार देने की सोच रखते हैं।
ये ये मान लिया जाए चौधरी साहब कि आपको और ओपी सागर जी को और बहन जी के जो बहन के बेटे उनको बड़े पदों पर सुशोभित करके कहीं आरएलडी दलित वोट को साधने की कोशिश कर रही है।
देखिए, पॉलिटिकल सेटअप आप देखें कि जाति के आधार पर तो राजनीति का जो आप देखिए जो भी क्लासिफिकेशन है राजनीति में तो जाति के आधार पर होता है। अगर हम लोकसभा का कैंडिडेट देखते हैं तो वहां भी जाति के आधार पर देखते हैं किस वोट, किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में किस जाति के वोट ज़्यादा हैं, तो उसी हिसाब से वोट का हम टिकट देने का फैसला किया जाता है। तो अगर हमारे समाज हमारे समाज का जिस पिछले विधानसभा चुनाव 2022 में हमारे समाज के काफ़ी लोगों ने गठबंधन को वोट दिया और वो ऑन रिकॉर्ड है, वो आंकड़े इस बात के गवाह हैं। तो निश्चित रूप से ये इस दिशा में एक प्रयास है और हम चाहेंगे कि हमारा समाज एकजुट हो, इकट्ठा हो और एकजुट होकर के जो गठबंधन बन रहा है उसको अपना सपोर्ट दे और गठबंधन की सरकार बने। और जो ये फांसीवादी सरकार आज काम कर रही है, जो हिंदू मुस्लिम की बात करती है, जो हिंदुस्तान पाकिस्तान पे बात करती है, जो गैस सिलेंडर पे बात नहीं करती है, एस सी के रिजर्वेशन पे बात नहीं करती है, एस सी की बेटियों की हत्याओं पे बात नहीं करती है, एस सी एस टी किसी मसले पर कोई संवेदनशील उनकी जो है ना शीलता नजर नहीं आती है। हर मामले पर जब अनुसूचित जाति जनजाति का मामला आता है तो सरकार पूरी तरह संवेदनहीन हो गई है। गांधी जी और बाबा साहब अम्बेडकर के बीच हुए पूना पैक्ट का आता पता नहीं है। सरकार की नौकरी खत्म हो गई है। 40 लाख लोगों में छह लाख लोग सरकार की नौकरी में बचे हैं। आने वाले दिनों में कोई गुंजाइश नहीं बचती। बीटेक बच्चा, एमटेक बच्चा, एमबीबीएस बच्चा, एमडी करके बच्चा सड़कों पर घूम रहा है। सामान्य जाति के लोगों को तो प्राइवेट सेक्टर में हाथों हाथ लिया जाता है, हमारे लोगों को तो प्राइवेट सेक्टर में कोई नहीं पूछ रहा है। ऐसी स्थिति में हमारा बच्चा इतनी बड़ी डिग्री करने के बावजूद भी सड़क पर घूमने के लिए मजबूर हो गया है। एस
चौधरी साहब चौधरी साहब जिन जिस पार्टी के साथ में आपका उत्तर प्रदेश में गठबंधन है, समाजवादी पार्टी के साथ में, आज भी जयंत चौधरी जी ने कहा, वही पार्टी है जिसने अखिलेश सरकार में जिसमें लाखों एस सी एस टी सरकारी कर्मचारियों का डिमोशन हुआ था। क्या उम्मीद की जाएगी कि भविष्य में ऐसा नहीं होगा?
देखिए, मैं इस बात में ये कहूँगा कि राजनीति संभावना का दूसरा नाम होता है और ऐसा जब जागे तब सवेरा।
आज मुझे पता लगा है कि अखिलेश यादव जी ने अपने पिताजी की तेरहवीं करने से सब मुझे बताया, मेरे पास कोई सॉलिड जानकारी नहीं है, लेकिन मुझे कहा है कि उन्होंने हिंदू रीति से अपने पिताजी की तेरहवीं करने से मना कर दिया है। और उन्होंने ये भी कहा था, जब मैंने अखिलेश यादव जी ने कहा था कि जब मैंने घर छोड़ा, मुख्यमंत्री आवास छोड़ा, तो मुझे पता लगा कि उस घर को जो है गोबर के गाय के गोबर से साफ कराया गया, जो भी किया गया, गोमूत्र से साफ कराया गया। तो उनको उन्होंने कहा कि यार मुझे पहली बार आभास हुआ कि मैं हिंदू नहीं हूँ। अच्छा, तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर अखिलेश यादव जी की सोच में परिवर्तन होता है, अखिलेश यादव जी अपनी सोच में परिवर्तन करते हैं और वो अनुसूचित जाति जनजाति समाज को गले लगाते हैं, उनके हितों की मतलब रक्षा करने का अगर वो एक संकल्प लेते हैं, तो निश्चित रूप से हमारे समाज को भी इसमें पुनर्विचार करने में कोई तकलीफ और कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए।
भाजपा और आम आदमी पार्टी का जो रुख है बाईस प्रतिज्ञाओं को लेकर, वो पूरे समाज ने देखा राजेंद्र पाल गौतम के मामले में। आरएलडी का क्या रुख है बाईस?
तो ये आरएलडी का रुख तो मैंने स्पष्ट कर दिया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी जयंत सिंह जी का स्वयं मेरे पास फोन आया कि उन्होंने कहा कि आप राजेंद्र पाल जी को सपोर्ट करिए, उनके साथ अत्याचार अन्याय हो रहा है, दोनों ही पार्टी अन्याय कर रही है, एक हा हुल्लड़ कर रही है और दूसरे ने इस्तीफा मांग लिया है। इस्तीफा मांगने का प्रश्न नहीं होना चाहिए। यहाँ तक की बात थी कि राजेंद्र पाल गौतम को इस्तीफा देना नहीं चाहिए था, उन्हें बर्खास्त होने का इंतजार करना चाहिए था। अगर ये अरविंद केजरीवाल बर्खास्त करता तो उसका चेहरा जो है पूरे देश के सामने आता। अब उसने इस्तीफा भी ले लिया। आज किसी का अभी आज अगर कोई भी घटना आम आदमी पार्टी में होती है तो इमीडिएट अरविंद केजरीवाल जी अपना वक्तव्य जारी करते हैं, लेकिन 22 प्रतिज्ञाओं को लेकर के अरविंद केजरीवाल या उनकी सरकार के किसी भी मंत्री ने, किसी विधायक ने, किसी सांसद ने, आज तक संजय सिंह ने किसी ने मुंह नहीं खोला। इस बात को दर्शाता है कि जिस तरीके से बीजेपी अगर 22 प्रतिज्ञाओं का विरोध कर रही है, जो कि उन्होंने किया है, इसी तरीके से अरविंद केजरीवाल भी 22 प्रतिज्ञाओं के विरोधी हैं। और मैं तो कहूंगा भाई राजेंद्र पाल गौतम जी से कि हमारे सम्मानित साथी हैं, समता सैन्यदल के हमारे वो राष्ट्रीय महासचिव रहे हैं, समाज के एक बहुत जिम्मेदार आदमी माने जाते हैं, हमारे साथ कार्यकर्ता के रूप में बड़ा लंबे समय का उनका साथ है, उनको पार्टी का मोह छोड़ देना चाहिए और उन्हें एमएलए से और आम आदमी पार्टी से इस्तीफा देकर समाज के आंदोलन में कूद जाना चाहिए।